इस वीडियो में हम बात करेंगे वेल, मल्टी माइटमिन, मल्टी मिनरल के बारे में सबसे पहले जानते हैं कि वाइटमिन्स और मिनरल्स क्या होते हैं और क्यों वाइटमिन्स मिनरल्स की हमारे स्वस्थ शरीर को जरूरत है वाइटमिन्स और्गैनिक सबस्टांसिज यानि कि जैविक सबस्टांसिज होते हैं जो कि आम तोर पे हमें पोधों और जानवरों से मिलते हैं और मिनरल्स होते हैं खलिज जो कि आम तोर पे मिट्टी या जमीन में पाए जाते हैं वाइटमिस मिनरल्स का जो सबसे बड़ा रोल है वो यह है कि हमारी शरीर में जो भी क्रियाएं हो रही है उनको सुचारों रूप से सही तरीके से चलाए रखना जिसे पाचन क्रिया पाचन क्रिया जब आपने कुछ खाना खाया उसके बाद वो पच्छता है अगर वाइटमि कार्वाइडरेट्स तो खूब ले लें लेकिन अगर आपकी डाइट में वाइटमिन मिनरल नहीं होगे तो कार्वाइडरेट्स से उर्जा सही तरीके से नहीं बन पाएंगी इस तरह से कई लाखों क्रियाएं हमारे शरीर में होती है उन सारी क्रियाओं को सुचारू मिनरल है और यदि कैल्शियम की कमी हो जाए तो हड़ियों का विकास सही तरीके से नहीं होगा और तीसरा एक बहुत बड़ा रोल है हमारे शरीर को रोगों से लड़ने की शक्ति प्रदान करना यदि वाइटमिन और मिनरल हमारी डाइट में अच्छी मातरा में नहीं हैं तो रोगों से लड़ने की शक्ति हमारे श्रीर में नहीं होगी और आए दिन इनफेक्शंस होने का खत्रा बना रहेगा कई तरह के वाइटमिन्स और मिनरल्स हमें चाहिए, एक बहुत बड़ी वराइटी चाहिए और usually ये वराइटी हमारी आम डाईट में मुजूद नहीं होती और इसलिए इसलिए कई तरह की कमिया हो सकती हैं हमारी डाईट में और इन कम्यों के चलते कई problems हो सकती है जैसे कि बालों का कमजोर होना बाल बहुत जल्दी तूट सकते हैं जड़ सकते हैं हमाई तवचा में बढ़ती उमर के निशान जल्दी आना वाइटमीन A की कमी के आरे नाइट ब्लाइपनेस होना कैलॅशियम या वाइटमीन D की कमी के कारण और निवर भृबड़ा होना और ये वाइटमीन मिनर्जी कमी है तो हमारी रोगों से लड़ने की चशक्ति कम हो सकती हैं स्पेशली वाइटमिन सी, वाइटमिन बी कॉंप्लेक्स, वाइटमिन ई, जिससे कि आए दिन सर्दी खांसी जुकाम और बाकी इनफेक्शन का खत्रा बना रहता है। और साथे साथ अगर एक मिनरल आयन नहीं है या फॉलिक आसेड नमक वाइटमिन नहीं है तो अनीमिया भी हो सकता है जो कि आज कर बहुत कॉंपन है। जैसे कि हमने बात की कि एक बहुत बड़ी वराइटी चाहिए हमें वाइटमिन्स और मिंदल्स की आम हमारी डाइट में सारे वाइटमिन सारे मिंदल सही मात्रा में जारतर अवेलेबल नहीं होते तो इसलिए बहुत जरूरी है कि वाइटमिन्स और मिंदल्स की कमी को दूर कर के लिए हम एक वाइटमीन मिनरेल का हाई क्वालिटी सप्रिमेंट लें जैसे कि मोडी किर का मल्टी वाइटमीन मल्टी मिनरेल टाबलेट में एक बहुत बढ़िया वराइटी है वाइटमीन मिनरेल और बाकी दूसरे न्यूट्रियंट्स की तो आधिये विस्तार से देखते ह है मोडी के वेल मुल्टी वाइटमीन मुल्टी मिनरेल टाबलेट में मोडी के वेल मुल्टी वाइटमीन मुल्टी मिनरेल की एक टाबलेट में आपको मिल जाते हैं 12 तरह के वाइटमीन्स वाइटमीन A, D, E, K, वाइटमीन B1, B2, B3, B5, B6, B9, B12 and 8 important minerals जैसे कि फॉस्फरोस और इन वाइटमीन और मिनरेल के अलावा हमने इसमें 6 फाइटो न्यूट्रियंस भी डाले हैं फाइटो न्यूट्रियंस वह पौशिक कत्व हैं जो सिर्व पोधों में ही पाय जाते हैं और इनके कई सारे बेनेफिट्स हैं जिसमें से की एक सबसे बड़ा ब आलशियम की अब्सॉप्शन को इंक्रीज करेगा और अलकानिताइन जो की हमारे ऑक्सिडेटिटिव स्ट्रेस को कम करके हमारी रोगों से लड़ने की शक्ती को बढ़ाएगा पिप्रीन वन ओफ फाइटो न्यूट्रियंट है मुल्टी मुल्टी मिनरल में जो सारे न्यू न्यूट्रियंट में कौन को ले सकते हैं कैसे लेना है तो हर एक व्यक्ति मुल्टी वाइटमिन मुल्टी मिनरल ले सकता है इस्पेशलिंग लोग जो बीजी रहते हैं अन्ग हैलोडी इटिंग हाबिक्स हैं स्मॉक या अलकॉल लेते हैं या जो अपने शरील से काफिस जा मिनरल लेते हैं तो कैसा फाइदा आप एक्सपेट कर सकते हैं वेल पूरा दिन भर ओजावान रहेंगे आपकी रोगों से लड़ने की शक्ति बढ़ सकती है इसके इलावा बालों के लिए स्किन के लिए आंकों के लिए हडियों के लिए तो अगर हम कहें पूरे शरीर के ल आथी वर्या सप्लिमेंट है थैंक यू सो मच